शिवलिंग पर बेल पत्र चढ़ाने के नियम। बेल पत्र कटा या फटा नहीं होना चाहिए। बेल पत्र में तीन पत्तियां एक साथ होनी चाहिए। Sawan के महीने में तीन, ग्यारह, इक्कीस, इक्यावन या एक सौ एक बेल पत्र शिवलिंग पर अर्पित करने से भगवान शिव प्रसन्न हो जाते हैं। कभी भी भगवान शंकर को खाली बेलपत्र अर्पित न करें, इसे अशुभ माना जाता है। बेलपत्र के साथ जल की धारा भी जरूर होना चाहिए, यानी कि बेलपत्र अर्पित करने के पहले और बेलपत्र अर्पित करने के बाद भी जल की धारा शिवलिंग पर आपको अवश्य ही अर्पित करना चाहिए। इससे भगवान शिव अति प्रसन्न हो जाते हैं।